हाँ जी दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे साबूदाने से होने वाले फ़ायदों के बारे में और नुकसानों के बारे में। दोस्तों, साबूदाना सागो नाम के एक पाम ट्री के तने में से निकाला जाता है। साबूदाने में कैलोरीज की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि यह मुख्य रूप से स्टार्च से बना होता है। साबूदाने में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन साथ ही इसमें कम मात्रा में प्रोटीन और विटामिन्स भी होते हैं। साबूदाने की सबसे खास बात यह है कि यह ग्लूटेन फ्री होता है। तो जिन लोगों को ग्लूटेन से एलर्जी है, जो लोग गेहूँ नहीं खा पाते हैं, वह लोग गेहूँ के एक बदल के रूप में साबूदाना खा सकते हैं। 100 ग्राम साबूदाने में लगभग 332 कैलोरीज होती हैं, एक ग्राम प्रोटीन होता है, एक ग्राम फैट होती है, 83 ग्राम्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, एक ग्राम फाइबर होता है और एक दिन की ज़रूरत का 11 परसेंट जिंक होता है। साबूदाने का सबसे पहला फ़ायदा यह है कि यह आपके शरीर की परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। अगर आप वर्कआउट करने से पहले साबूदाना खाएँगे तो इससे आपकी परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। इसलिए इसे खाने से आपको तुरंत एनर्जी मिलती है। तो जिन लोगों को थकावट महसूस होती रहती है, ताकत की कमी महसूस होती रहती है, वह लोग नाश्ते में साबूदाना खाएँ। साबूदाने का दूसरा फायदा यह है कि यह वजन बढ़ाने में मदद करता है। अगर आप किसी ऐसे भोजन की तलाश में हैं जिसे खाकर आपका वजन बढ़ सके, तो आपको साबूदाना खाना चाहिए। साबूदाने में मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स शरीर के अंदर अंदरूनी अंगों को बचाने के लिए जरूरी फैट टिश्यूज का निर्माण करते हैं और पूरे शरीर के अंदर जो लिपिड्स होते हैं उनका एक समान वितरण करते हैं। तो जो लोग अंडरवेट हैं यानी जिनका वजन कम है, उनके लिए साबूदाना बहुत अच्छा है। साबूदाना उन महिलाओं के लिए बहुत अच्छा है जो एक स्वस्थ बच्चे को जन्म देना चाहती हैं। साबूदाने में विटामिन बी सिक्स और फॉलेट होता है, जो पेट के अंदर बच्चे में रीढ़ की हड्डी का विकार पैदा नहीं होने देता। इससे एक स्वस्थ बच्चा जन्म लेता है। साबूदाना पेट के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें रेजिस्टेंट स्टार्च होती है। रेजिस्टेंट स्टार्च जब कोलोन में पहुंचती है तो वहां पर अच्छे बैक्टीरिया की संख्या में वृद्धि करती है। इसके अलावा रेजिस्टेंट स्टार्च मल को नरम बनाती है, जिससे कब्ज दूर होती है। साबूदाना खाने का अगला फायदा यह है कि इसमें कुछ खास प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं, जैसे कि टेनिन्स और फ्लेवोनॉइड्स। यह एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर में बीमारी पैदा करने वाले हानिकारक फ्री मॉलिक्यूल्स को निष्क्रिय करते हैं। अगर ये फ्री मॉलिक्यूल्स शरीर में ज़्यादा हो जाएं तो इससे कई तरह की बीमारियां शरीर में पैदा होती हैं, जैसे कैंसर और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज। ये एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर में इन्फ्लामेशन को भी घटाते हैं और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करते हैं। साबूदाने का अगला फायदा यह है कि यह कैल्शियम और मैग्नीशियम का एक अच्छा स्रोत है। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए भी आप साबूदाना खा सकते हैं। इससे आपकी हड्डियां और दांत मजबूत बनेंगे। साबूदाना खाने से आपका हाई ब्लड प्रेशर भी कम होता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है। पोटेशियम हाई ब्लड प्रेशर को कम करता है और हार्ट के ऊपर पड़ने वाले स्ट्रेस को कम करता है। इससे स्ट्रोक और हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। साबूदाना हाई कोलेस्ट्रॉल और हाई ट्राइग्लिसराइड के लेवल को भी कम करता है। साबूदाने में अमाइलोज की मात्रा काफी ज्यादा होती है। अमाइलोज एक किस्म की स्टार्च है जो डाइजेस्ट होने में ज्यादा समय लेती है। यह स्टार्च कोलेस्ट्रॉल कम करती है और ट्राइग्लिसराइड्स कम करती है।
तो साबूदाना आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। साबूदाने को डायबिटीज़ वाले लोग भी खा सकते हैं, लेकिन सीमित मात्रा में, और वह भी कभी कभार, क्योंकि साबूदाने का ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है, ज़्यादा होता है। लेकिन क्योंकि यह नेचुरल है तो आप इसको कभी कभार खा सकते हैं, लेकिन अपने शुगर लेवल को ध्यान में रखते हुए। साबूदाने का नुकसान यह है कि इसमें कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा मात्रा में होते हैं, तो जो लोग लो कार्बोहाइड्रेट्स वाली डाइट खा रहे हैं उनके लिए साबूदाना ज़्यादा अच्छा नहीं है। और डायबिटीज़ वाले लोग अगर इसे ज़्यादा मात्रा में खा लेंगे तो उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। तो डायबिटीज़ वाले लोग इसे कभी कभार ही खाएं और वह भी कम मात्रा में, अपने ब्लड शुगर लेवल के हिसाब से। और इसका तीसरा नुकसान यह है कि जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं वह लोग अगर ज़्यादा साबूदाना खाएंगे तो उन्हें अपना वजन कम करने में दिक्कत आएगी। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप साबूदाना खा सकते हैं। दोस्तों, मेरा एक व्लॉगिंग चैनल भी है, अगर आप मेरे फैमिली व्लॉग्स देखना चाहते हैं तो आप मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।